आपको रास्ते में कांटे का सामना करना पड़ेगा, जहाँ आपको आगे बढ़ने या हार मानने के बीच विचार विमर्श करना होगा। कठोर निर्णय लेने और हर बार अपनी इच्छा शक्ति टूल बैग में गहराई तक पहुँचने के बजाय अपने लिए नियम रखने से आपको ये तय करने में मदद मिल सकती है कि जब भी आप दो राहे पर पहुँचे तो कौन सी दिशा लेनी है। हमें बचपन से ही बताया गया है कि हमें नियमों का पालन करना होगा। खैर, इस बार हम अपने स्वयं के नियम चुन सकते हैं, जो अंततः हमें वही हासिल करने में मदद करेंगे जो हम चाहते हैं। नियमों को आमतौर पर मानसिक मॉडल कहा जा सकता है, जिनका पालन करना महत्वपूर्ण हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे एक निर्धारित तरीका बनाते हैं, जिससे आपको हर निर्णय लेना होता है, कोई अपवाद नहीं। चूँकि आपके निर्णय पहले से ही आपके नियमों द्वारा आपके लिए लिए गए हैं, इस प्रकार आप स्वचालित रूप से निर्णय लेते हैं और अब आपके पास घटती इच्छा शक्ति और आत्म अनुशासन के आधार पर गलत निर्णय लेने की गुंजाइश नहीं है, जिसका अर्थ है हार मान लेना। नियम आपको जवाबदेह बनाते हैं ताकि आप इसे हर दिन खत्म ना करें, बल्कि निर्देशित हों। अपने विश्व दृष्टिकोण और अपने दैनिक कार्यों का मार्गदर्शन करने के लिए अपने नियमों का उपयोग करें। उन्हें आपके लिए हर निर्णय लेने दें। एक नियम का एक अच्छा उदाहरण ये है कि हर दिन अपने लक्ष्य के लिए अपनी कार्यसूची में से दो कार्यों को हमेशा पूरा करें। ऐसा ना करना बिल्कुल अस्वीकार्य है, चाहे कुछ भी हो, आपको चरण पूरे करने होंगे। परिणाम स्वरूप आप पाएँगे कि आप अपने लक्ष्य की ओर प्रगति करें, तब भी जब आप नहीं चाहते। चुनाव आपके हाथ से बाहर था। प्रत्येक दिन काम करने का निर्णय लेना आपका निर्णय नहीं है। ये आपके नियम द्वारा पहले ही आपके लिए बनाया जा चुका है और इस प्रकार आपके पास इसे करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। एक उदाहरण पर विचार करें, जब जॉन, एक लेखक, अपनी कार्यसूची में हमेशा दो चरण पूरे करने के नियम का उपयोग नहीं करता है। सुबह वो उत्साहित होता है और सोचता है, काम के बाद मैं घर जाऊँगा और अपना उपन्यास लिखना शुरू करूँगा। मैं दो अध्याय लिखूँगा। फिर वो काम पर जाता है और थक जाता है और पूरे दिन धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से अपनी प्रेरणा खो देता है। जब तक वो घर पहुँचता है, वो केवल गॉसिप गर्ल देखना चाहता है।
इसलिए चूँकि उसके पास ये नियम लागू नहीं है, इसलिए वो लिखने में विफल रहता है। उसने शून्य प्रगति की है और अपने लक्ष्य से बहुत दूर है। अपराध बोध की भावना जो उसे परेशान करती है, वो भयानक है। जैसे ही वो बिस्तर पर जाता है, वो खुद से प्रतिज्ञा करता है कि वो कल चार अध्याय लिखकर खोई हुई प्रगति की भरपाई करेगा। आपको क्या लगता है, तब क्या होगा? वो फिर थका हारा घर आता है। वो इस तथ्य को अपने लेखन ना करने का बहाना बना देता है कि काम उसे थका देता है। इसके अलावा चूँकि आज उसके सामने चार अध्याय लिखने का महत्वपूर्ण कार्य है, इसलिए उसे शुरू करना असंभव लगता है। यदि पिछली रात उसके पास दो अध्यायों के लिए ऊर्जा नहीं थी तो निश्चित रूप से उसके पास आज रात के चार अध्यायों के लिए ऊर्जा नहीं होगी। वो अभिभूत हो जाता है और कुछ भी नहीं लिखता। ऐसा लगता है जैसे वो इस उपन्यास को कभी खत्म नहीं कर पाएँगे, क्योंकि वो हमेशा खुद को वास्तव में लिखने से दूर रखने का कोई ना कोई बहाना ढूंढ ही लेते हैं। उसने स्वयं को बहुत अधिक विकल्प और छूट दे दी और इस प्रकार बहुत आसानी से आत्मविनाश की अनुमति दे दी। अब आइए विचार करें कि क्या जॉन ने हर दिन नियम लागू किया जो काला और सफ़ेद है और थकान की परवाह नहीं करता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना थका हुआ और प्रेरणाहीन महसूस करता है। वो जानता है कि उसे काम के बाद एक रात में दो चैप्टर लिखने होंगे, कोई अपवाद नहीं और कोई बहाना नहीं। इसलिए जब वो घर जाता है तो वो अपने कंप्यूटर को देखता है और उसे बस टीवी देखने और आलसी होकर अपनी ऊर्जा बचाने का प्रलोभन महसूस होता है। लेकिन क्योंकि वो अपने जीवन में एक नियम का पालन करता है, वो उसे तोड़ नहीं सकता और इसलिए उसे लिखना पड़ता है। वास्तव में वो पूरे दिन इसकी योजना बनाता है क्योंकि वो जानता है कि ये आ रहा है। वो बैठ जाता है और दो चैप्टर निपटाता है और थककर बिस्तर पर चला जाता है, लेकिन संतुष्ट और खुद पर गर्व करता है। उन्होंने अपने उपन्यास पर उल्लेखनीय प्रगति की है। बहुत जल्द उसका उपन्यास खत्म हो गया और उपलब्धि की भावना उस ऊर्जा के लायक है जो उसने उपन्यास पर खर्च की थी जब वो काम के बाद थक गया था।
नियम आपको पालन करने में मदद करते हैं क्योंकि वे आपकी दृष्टि को सीमित करते हैं। जब आपसे आपके निर्णय लेने की शक्ति छीन ली जाती है, वही शक्ति जो आपको महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए सोशल मीडिया के साथ खिलवाड़ करने के लिए प्रेरित करती है, तब आपके हाथ बंधे होते हैं और आपके पास केवल यही विकल्प होता है। ये अध्याय नियमों का एक सेट सामूहिक रूप से एक घोषणा पत्र बनाने के बारे में है, जिसका आपको हर बार सड़क पर किसी मोड़ पर आने पर पालन करना होगा। वे आपको धक्का देकर सही दिशा में ले जाते हैं और आपकी इच्छा शक्ति को खत्म होने से बचाते हैं। यहाँ आपके लिए कुछ विचार हैं। नियम एक, अपना मूल्यांकन करें। नियम एक, अपने आप से पूछना है, यदि आलस्य या भय के लिए नहीं होता तो क्या मैं हार मान लेता? इससे आपको ये स्पष्ट हो जाता है कि आप क्षमता या प्रतिभा की कमी के कारण कार्य नहीं कर रही हैं, बल्कि आप केवल आसान रास्ता अपना रही हैं। क्या आप स्वयं यही स्वीकार करना चाहते हैं? जब आप इस तथ्य का सामना करते हैं कि आप आलसी या डरपोक हो रहे हैं, तो ये आपको अब वैसा नहीं रहना चाहता। ये बट में लात है जो आपको खुद को आलसी या डरपोक कहने के लिए मजबूर करती है और फिर आपको कार्रवाई करने के लिए प्रेरित करती है। ये एहसास कि केवल डर या आलस्य ही आपके रास्ते में खड़ा है, आपको ये एहसास करने में मदद करता है कि ये कितना मूर्खतापूर्ण है, इसलिए आप इससे उबर जाएँ। इसलिए हार मानने से पहले ये नियम बना लें कि आप हमेशा अपने आप से पूछें कि क्या ये आलस्य या डर है जो आपको कार्य करने से रोक रहा है। मान लीजिए कि आपका लक्ष्य एक महीने में अपने ग्राहकों को इतने सारे प्रोजेक्ट वितरित करके एक निश्चित राशि कमाने का है, लेकिन काम कठिन है और आप खुद को प्रेरणा खोते हुए पाते हैं। आप काम करना बंद करना चाहते हैं और कई दिनों की छुट्टी लेना चाहते हैं। अपने आप से पूछें, क्या मैं सिर्फ आलसी हो रहा हूँ? आप अपना काम करते हैं और ये जानकर अपने बारे में बेहतर महसूस करते हैं कि आप अपना सर्वश्रेष्ठ कर सकते हैं।
नियम दो, अधिकतम तीन कार्य। नियम दो, एक दिन में अधिकतम तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करना है। केवल सबसे ऊपर अभिभूत या अव्यवस्थित होने से काम पूरा करने की आपकी क्षमता खत्म हो सकती है। कभी-कभी हम जो चाहते हैं उस पर अमल नहीं कर पाते क्योंकि हम समझदारी से योजना नहीं बनाते। हम अपने आप को बहुत कुछ करने को देते हैं और हम अभिभूत हो जाते हैं। लेकिन इस नियम का उपयोग आपको एक दिन में अधिकतम तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देकर उस समस्या के खिलाफ योजना बनाने में सक्षम बनाता है। योजना बनाएँ कि रात से पहले ये तय करके कि आप अपना ध्यान केवल तीन चीज़ों पर कैसे कम करेंगे। केवल उन्हीं चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने की तैयारी करें ताकि आप तार्किक रूप से योजना बना सकें और भावनात्मक रूप से प्रतिक्रिया ना करें। जब आप अपने आप को एक दिन में तीन मुख्य कार्यों तक सीमित रखने का प्रयास करते हैं तो आपको एक झटका लगेगा। वो है भेदभाव। विशेष रूप से आपको महत्वपूर्ण चीज़ों और अत्यावश्यक चीज़ों के बीच में अंतर करना सीखना होगा। महत्वपूर्ण चीज़ें अवश्य की जानी चाहिए और इसे आपके शीर्ष तीन में शामिल किया जाना चाहिए, जबकि अत्यावश्यक चीज़ें आवश्यक नहीं है। अत्यावश्यक चीज़ें महत्वपूर्ण लगेंगी और आपके तनाव का कारण बनेंगी, लेकिन हो सकता है कि वे वास्तव में महत्वपूर्ण ना हो या प्राथमिकता ना लें। हो सकता है कि किसी ज़रूरी काम के लिए, किसी परेशान ग्राहक के लिए समय निकालना हो जो आपको परेशान कर रहा हो। इस बीच किसी ग्राहक को समय सीमा से पहले प्रोजेक्ट पहुंचाना एक महत्वपूर्ण कार्य का एक उदाहरण है। आपके एजेंडे में सब कुछ महत्वपूर्ण और अत्यावश्यक प्रतीत होगा, इसलिए आपको ये निर्धारित करना होगा कि कौन सा क्या है और उसके अनुसार योजना बनाएँ। इसी तरह बेकार गति के बीच अंतर करें जो व्यस्त दिखती है लेकिन कुछ नहीं करती है, और वास्तविक कार्रवाई जो कि आप जो चाहते हैं उसकी ओर गति है। बेकार गति आपके डेस्क के चारों ओर कागजात को स्थानांतरित करना है, जबकि वास्तविक कार्रवाई उन कागजात का उपयोग काम पूरा करने और किसी परियोजना पर प्रगति करने के लिए कर रही है। जो वास्तव में मायने रखता है उसे प्राथमिकता दें।
आप अपने लिए एक एजेंडा निर्धारित करने के लिए इस नियम का उपयोग कैसे कर सकते हैं? मान लीजिए कि आपको अपने बिजनेस के लिए पाँच कार्य करने हैं। दो कार्य वास्तव में महत्वपूर्ण नहीं हैं और केवल इसलिए प्रतीत होते हैं क्योंकि वे अत्यावश्यक हैं, इसलिए आप बाद में उन पर ध्यान केंद्रित करने का निर्णय लेते हैं। आप ध्यान केंद्रित करने के लिए तीन कार्य चुनते हैं और आप मूल्यांकन करते हैं कि कौन सा सबसे महत्वपूर्ण है, ताकि आप पहले उस पर ध्यान केंद्रित कर सकें। एक रात पहले अपनी कार्य सूची में उन तीन वस्तुओं को देखें और निर्धारित करें कि सबसे महत्वपूर्ण से शुरू करते हुए उन वस्तुओं को पूरा करने के लिए आप वास्तविक कार्रवाई में कौन से कदम उठाएंगे। अगले दिन अपने पहले कार्य के लिए एक वास्तविक कार्रवाई करें, फिर अपने दूसरे, फिर अपने तीसरे कार्य के लिए। एक समय में केवल एक ही कार्य पूरा करें और एक से अधिक कार्य ना करें। कार्य दिवस के खत्म होने तक आपने यथार्थवादी गति से तीन प्रमुख कार्य पूरे कर लिए हैं। नियम तीन, अपने लिए वास्तविक नियम बनाना है। अधिक अनुशासित होने और अधिक से अधिक अनुसरण करने के संदर्भ में आपके लिए एक वास्तविक आचार संहिता बनाएं। अपना कोड विस्तार से लिखें और फिर उसे दृश्य क्षेत्र में पोस्ट करें। हालांकि आप हर दिन उन सभी का पालन नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब आप वास्तव में अपनी आचार संहिता के बारे में सोचने और उन्हें लिखने के लिए समय निकालते हैं तो कम से कम आपके पास अनुसरण करने का बेहतर मौका होता है। नियमों को आप प्रतिदिन जो करते हैं उसके लिए सीमाएं या आवश्यकताएं बनाने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए ताकि आप वास्तव में पहल करें और कार्य पूरा कर सकें। ये नियम आपको ये निर्धारित करने के लिए मजबूर करता है कि आपको वास्तव में क्या चाहिए और ये विश्लेषण करें कि आप क्या हासिल करने की उम्मीद करते हैं। मूलतः आप स्वयं की जांच करने और ये मूल्यांकन करने के लिए रुक रहे हैं कि आप अपने अंतिम लक्ष्य की ओर कैसे आगे बढ़ रहे हैं। ये आपको अपने इरादों पर अधिक ध्यान केंद्रित करने और उन्हें स्पष्ट करने में मदद करता है, जिससे वे आपकी कार्यनीति का अभिन्न अंग बन जाते हैं। इसलिए जब आप कुछ हासिल करने के लिए निकलते हैं तो आपके पास खुद को प्रोजेक्ट पर अमल करने के लिए एक नियम होता है।
अपने आप को पाँच दैनिक सीमाएँ और पाँच दैनिक आवश्यकताएँ दें। आप क्या नहीं कर सकते और आपको क्या करना चाहिए, इसके बारे में स्पष्ट बयान दें। सीमाओं को समझना अपेक्षाकृत आसान है। वे व्याकुलता और प्रलोभन को सीमित करते हैं। जहाँ तक आवश्यकताओं की बात है तो समझें कि आप सुपरमैन या सुपर वुमन नहीं हैं, इसलिए आप अपने आप पर बोझ नहीं डाल सकते। इसके बजाय होशियारी से काम करें और पाँच आवश्यकताएँ रखें जिन्हें आप यथोचित रूप से पूरा कर सकते हैं। हो सकता है कि आप हमेशा इस नियम का पालन ना करें, लेकिन कम से कम आपके पास अपने लिए कुछ मार्गदर्शन तो होगा। इसके अलावा आपको इस बारे में कुछ स्पष्टता मिलती है कि आपने प्रत्येक दिन अपने लिए क्या योजना बनाई है। एक एग्जाम्पल ये है कि एक सीमा तय की जाए कि आप एक दिन में एक घंटे से अधिक टीवी नहीं देखेंगे, आप फेसबुक पर एक घंटे से अधिक नहीं बिताएँगे और आप एक घंटे से अधिक लंच ब्रेक नहीं लेंगे। इस बीच आपकी आवश्यकताएँ ये हैं कि आपको प्रतिदिन कम से कम तीस पेज अवश्य पढ़ने चाहिए। आपको दोपहर के भोजन से पहले कम से कम चार घंटे का पूरा काम करना होगा और जब आप साइन आउट करेंगे या काम से बाहर निकलेंगे तब तक आपको कुल मिलाकर आठ घंटे का काम पूरा करना होगा। नियम चार, आपके इरादों की पुष्टि करें। नियम चार काफ़ी हद तक नियम एक के समान है। ये नियम तब लागू होता है जब आपको इसका पालन करने या ना करने का निर्णय लेने के बीच में एक कांटे का सामना करना पड़ता है। ये नियम स्वयं को याद दिलाकर आपके इरादों की पुष्टि करना चाहता है कि वे क्या हैं और आप उन्हें क्यों हासिल करना चाहते हैं। जब आप खुद को छोड़ने और आगे बढ़ने के बीच विचार विमर्श करते हुए पाएं तो अपने आप से ये तीन प्रश्न पूछें। इससे भी बेहतर उत्तर कहीं लिख लें ताकि आप दोबारा देख सकें। मैं चाहता हूँ ये वो जगह है जहाँ आप अपना अंतिम लक्ष्य बताते हैं और आप इससे कैसे लाभान्वित होंगे। आपका कारण और प्रेरणा क्या है। अपने आप को उन बाहरी या आंतरिक प्रेरकों की याद दिलाते रहें जो आपके पक्ष में हैं। अपने आप को कुछ इस तरह याद दिलाएं, मैं अमीर बनना चाहता हूँ, मैं करूँगा। ये वो जगह है जहाँ आप बताते हैं कि आपको उस अंतिम लक्ष्य तक कैसे पहुँचना चाहिए और वहाँ पहुँचने के लिए आपको क्या-क्या काम करने चाहिए। ये कथन आपका ध्यान इस ओर वापस लाता है कि आप वर्तमान में जो कर रहे हैं उसे पूरा करना कितना आवश्यक है और ये कार्य अंतिम लक्ष्य से कैसे जुड़ते हैं। यात्रा लक्ष्य का आवश्यक हिस्सा है। इस कथन में बहुत विशिष्ट होने से आपको ये देखने में मदद मिलती है कि आपको वास्तव में क्या कार्रवाई करनी है। उदाहरण के लिए अपने आप से कहें, अगर मैं अमीर बनना चाहता हूँ तो मुझे इस परियोजना को पूरा करना होगा और अन्य परियोजनाओं पर कड़ी मेहनत करनी होगी। मैं नहीं करूँगा। ये वो जगह है जहाँ आप बताते हैं कि आपको क्या नहीं करना चाहिए और क्योंकि वो कार्रवाई आपके अंतिम लक्ष्य की ओर आपकी प्रगति में बाधा बनेगी। आपकी प्रगति के लिए हानिकारक कई चीज़ें हैं, जिनमें ध्यान भटकना, प्रलोभन, अनुशासन की कमी, विलंब और अन्य विनाशकारी या व्यर्थ कार्य शामिल हैं। अपने आप से कुछ इस तरह कहें, अगर मैं अमीर बनना चाहता हूँ तो मैं सोशल मीडिया से अपना ध्यान नहीं भटकाऊंगा और मैं अपने कार्य परियोजनाओं पर सोशल मीडिया को प्राथमिकता नहीं दूंगा। आइए इस अवधारणा को संभावित वास्तविक जीवन की पहेली पर लागू करें जिसका आप सामना कर सकते हैं। जब आप काम पर वेतन वृद्धि पाने के लिए आवश्यक प्रमाणन कार्यक्रम को पूरा करने के लिए काम करते हैं तो आपके काम की मात्रा अत्यधिक लगती है और आप अपने हाथों में इतना कम खाली समय होने से घृणा करते हैं। आप प्रमाणन को छोड़ देने और कुछ भी कहने पर विचार करते हैं। आखिरकार आपके पास नौकरी है, तो क्या आपको सचमुच अब खुद को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है? जैसे ही आप इस पर विचार करते हैं, महसूस करें कि यही वो समय है जब आपको इस नियम को लागू करना चाहिए, क्योंकि आप फॉलो थ्रू की राह में एक कांटा मार चुके हैं। आप नियम लागू करना चुनते हैं और आप अपने आप से तीन बातें कहते हैं। मैं काम पर अधिक पैसा कमाना चाहता हूँ और अपने और भावी परिवार के लिए एक अच्छा घर खरीदने में सक्षम होना चाहता हूँ। अगर मैं काम पर अधिक पैसा कमाना चाहता हूँ और एक बेहतर जगह पर जाना चाहता हूँ तो मैं खुद को हतोत्साहित नहीं होने दूंगा और इस कार्यक्रम को पूरा करने के लिए काम करना बंद नहीं करूँगा या साधारण प्रलोभन या आलस्य के कारण रास्ते से नहीं हटूंगा।
आपने आरंभ से अंत तक केवल अपने इरादे बता दिए हैं। जैसा कि आपने देखा होगा, इस पुस्तक में एक प्रचलित विषय ये है कि दोहराव आगे बढ़ने में मदद करता है और दिमाग की उपस्थिति महत्वपूर्ण है। हो सकता है कि हमारे इरादे सबसे अच्छे हों, लेकिन अगर हम उनके बारे में भूल जाते हैं तो वे कितने अच्छे हैं। जब आप लगातार इन सवालों का सामना करते हैं, आपका अंतिम लक्ष्य और उस तक पहुँचने के लिए आपको कौन-कौन से कदम उठाने चाहिए, साथ ही उस तक पहुँचने के लिए आपको कौन से कदम नहीं उठाने चाहिए, तो ये सब कुछ बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है। नियम पाँच, दस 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 के संदर्भ में सोचें। अगली बार जब आपको लगे कि आप किसी आग्रह या प्रलोभन के आगे झुकने वाले हैं तो रुकें और अपने आप से पूछें कि अब से दस मिनट, दस घंटे और दस दिन बाद आप कैसा महसूस करेंगे। ये नियम इतना शक्तिशाली नहीं लग सकता है, लेकिन ये प्रभावी है, क्योंकि ये आपको अपने भविष्य के बारे में सोचने और ये देखने के लिए मजबूर करता है कि भविष्य में आपके कार्यों का खुद पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, बेहतर या बदतर के लिए। कई बार हम जान सकते हैं कि हम इच्छा शक्ति खो रहे हैं या इस समय कुछ हानिकारक कर रहे हैं, लेकिन ये हमें ऐसा करने से रोकने के लिए पर्याप्त नहीं है, क्योंकि हमारा अपने भविष्य से कोई संबंध नहीं है जिससे हमें निपटना होगा। ये नियम शीघ्रता से वो संबंध बनाता है और ये अनुशासन की सफलता या विफलता के बीच अंतर पैदा कर सकता है। दस मिनट, घंटे और दिन का समय अंतराल क्यों? क्योंकि इससे आपको ये महसूस करने में मदद मिलती है कि किसी अनुशासन का आनंद या आराम उसके दीर्घकालिक परिणामों के सापेक्ष कितना अल्पकालिक है। दस मिनट में आप शायद अच्छा महसूस कर रहे होंगे, शायद शुरुआती थोड़ी शर्म के साथ। दस घंटों के बाद आप ज़्यादातर शर्म और पछतावा महसूस करेंगे। दस दिनों के बाद आपको अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में आपके निर्णय या कार्रवाई के कुछ नकारात्मक परिणामों का एहसास होने पर पछतावा हो सकता है। दूसरी ओर आप इस नियम को लागू कर सकते हैं और महसूस कर सकते हैं कि अभी पालन करने में चूक से भविष्य में दस दिनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि ऐसा मामला है तो आप अपराधबोध या शर्म के बिना थोड़ा आनंद ले सकते हैं।
उदाहरण के लिए कल्पना करें कि सहकर्मियों के साथ डिनर पर जाने के लिए वर्कआउट छोड़ना है या नहीं। ये तय करते समय आप इस नियम को लागू करते हैं। यदि आपने व्यायाम करने की अभी शुरुआत की है और अभी तक इसे लगातार आदत में शामिल नहीं करना है तो एक भी वर्कआउट छोड़ने का आपका निर्णय भविष्य के वर्कआउट को छोड़ने या पूरी तरह से वर्कआउट बंद करने की संभावना को बढ़ा सकता है। आप 10 मिनट, घंटे और दिनों में कैसा महसूस करेंगे? 10 मिनट अच्छा, अफसोस की थोड़ी सी झलक के साथ, क्योंकि आप अभी भी लसगना या आइसक्रीम का स्वाद ले सकते हैं। आनंद अभी भी मूर्त है। 10 घंटे लगभग पूरी तरह से पछतावा, क्योंकि आनंद चला गया है और क्षणभंगुर है और आपका आहार बुरी तरह से टूट गया है। 10 दिन 100% अफसोस, क्योंकि टूटा हुआ अनुशासन अब पूरी तरह से अर्थहीन और एक धुंधली याद बनकर रह गया है। लसगना का कोई स्थायी लाभ नहीं है, क्योंकि इसकी स्थायी लागत है। दूसरी ओर, यदि एक्सरसाइज पहले से ही आपके लिए एक सुसंगत और आनंददायक आदत है, तो कल्पना करें कि अब से 10 दिन बाद आप कैसा महसूस करेंगे। आपको तुरंत पता चल जाएगा कि एक छोड़ा हुआ वर्कआउट आपके दीर्घकालिक अनुशासन या लक्ष्यों के लिए हानिकारक नहीं है। और जब आप इस नियम से प्रभावित नहीं होते हैं या आपकी इच्छा शक्ति की दुविधा अतिरिक्त कठिन होती है, तो आप अपने लिए एक अंतिम प्रश्न जोड़ सकते हैं, यानी अब 10 सप्ताह या उससे भी लंबी अवधि में इच्छा शक्ति टूटने से आप पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि आप अधिकतर दीर्घकालिक निर्णयों और कार्यों में लगे रहते हैं, तो आप मापदंडों को 10 हफ्तों में बदलना चाह सकते हैं। इस प्रक्रिया में स्वयं के प्रति ईमानदार रहना और तर्कसंगत बनाने तथा बहाने बनाने की अपनी क्षमताओं से सावधान रहना महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, आपने अतीत में कई बार नशे की आदत छोड़ने की कोशिश की होगी, लेकिन असफल रहे और अंततः हानिकारक व्यवहार को बढ़ावा दिया। यदि आपका अनुशासन में एक चूक के बाद बुरी आदतों में पड़ने का इतिहास है, तो 10 दिनों या 10 हफ्ते के बाद आप कैसा महसूस करेंगे? इसका एक ईमानदार मूल्यांकन आपको बताएगा कि अब आप अनुशासन में चूक बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। आप अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों को प्राप्त करने जा रहे हैं। उस एक परिस्थिति में ये कोई अपवाद या उचित नहीं था। ये बेहतर या बदतर के लिए आपके चरित्र का प्रतिबिंब है।
उस ईमानदारी और अपने स्वयं के तर्क और बहाने देखने की क्षमता के बिना इस नियम को लागू करना एक निरर्थक अभ्यास हो सकता है। नियम छः, सिर्फ दस मिनट। अंतिम नियम सरल, आसान और शक्तिशाली है। यदि आप कुछ नकारात्मक, हानिकारक या अपने अनुसरण के लिए हानिकारक चाहते हैं तो उसे प्राप्त करने से पहले कम से कम दस मिनट वेट करें। ये सरल है और इसमें बहस या बहाने के लिए कोई जगह नहीं है। जब आपको कोई इच्छा महसूस हो तो किसी भी इच्छा के आगे झुकने से पहले अपने आप को 10 मिनट तक वेट करने के लिए बाध्य करें। यदि आप 10 मिनट के बाद भी इसे खाने की इच्छा कर रहे हैं तो इसे खा लें या 10 मिनट और प्रतीक्षा करें, क्योंकि आप पहले ही ये कर चुके हैं और ठीक-ठाक बच गए हैं। केवल प्रतीक्षा करने का चयन करके आप तत्काल संतुष्टि से तत्काल को हटा देते हैं। अनुशासन का निर्माण और निर्णय लेने में सुधार। इसी तरह अगर आप कोई फ़ायदेमंद चीज़ छोड़ना चाहते हैं तो सिर्फ 10 मिनट और रुकें। ये वही विचार प्रक्रिया है जिसे अलग-अलग तरीके से लागू किया जाता है। 10 मिनट कुछ भी नहीं है, इसलिए आप इतनी देर तक आसानी से प्रतीक्षा कर सकते हैं या जारी रख सकते हैं। फिर यदि आप इसे एक बार करते हैं तो इसे दोहराना आसान है, है ना? दूसरे शब्दों में, हर बार जब आप सड़क के किसी मोड़ पर पहुंचें तो अपने आप से कहें, केवल 10 मिनट की इच्छा शक्ति और। इस नियम का एक अन्य लाभ अच्छी आदतों का उद्देश्यपूर्ण विकास है। यदि आपने स्वयं को 10 मिनट के लिए कोई उत्पादक कार्य करने के लिए बाध्य किया है तो हो सकता है कि आप उसे 15 या 20 मिनट अधिक समय तक करते रहें। अगली बार आपकी सहनशीलता इस तरह बढ़ जाएगी कि आप प्रलोभन और व्याकुलता के प्रति अधिक प्रतिरक्षित हो जाएंगे। अगली बार आप अतिरिक्त 6 या 7 मिनट तक जारी रख सकते हैं। हर बार जब आप विचलित महसूस करते हैं तो बस कुछ मिनटों के लिए इच्छा शक्ति का प्रयोग करें और आप प्रत्येक वृद्धि के साथ लगातार बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। सिर्फ 10 मिनट और के कुछ पुनरावृत्ति पर आप गति के एक बिंदु तक पहुंच जाएंगे और ये अक्सर आपको घंटों तक ले जाने के लिए पर्याप्त होता है।
इस पूरे अध्याय का निष्कर्ष। एक घोषणा पत्र हर दिन पालन किए जाने वाले नियमों के एक सेट से ज़्यादा कुछ नहीं है। हम नियमों से नफरत कर सकते हैं, लेकिन नियम हमारे अनुमान को खत्म कर देते हैं और हमें पालन करने के लिए दिशा निर्देश देते हैं। वे मामले को काला और सफ़ेद कर देते हैं, जो आगे बढ़ने में सहायक होता है, क्योंकि इसके अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है। नियम एक, क्या आप आलस्य के कारण कार्य कर रहे हैं? यदि हाँ तो क्या ये वो चरित्र चित्रण है जो आप अपने बारे में चाहते हैं? नियम दो, एक दिन में अधिकतम तीन प्रमुख कार्य, महत्वपूर्ण कार्यों, अत्यावश्यक कार्यों और साधारण व्यर्थ गति के बीच में अंतर करें। नियम तीन, अपने लिए दैनिक सीमाएँ और आवश्यकताएँ बनाएँ। ये आपको उस सीमा के भीतर रखते हैं जो आप जानते हैं कि आपको करने की ज़रूरत है। ये अच्छी आदतों के निर्माण खंड भी हैं। नियम चार, कभी-कभी हम जो हासिल करना चाहते हैं उस पर ध्यान नहीं देते। इस प्रकार मैं चाहता हूँ मैं करूँगा और मैं नहीं करूँगा कथन कहकर अपने इरादों की पुष्टि करें। नियम पाँच, एक बार में दस मिनट, घंटे और दिनों के आधार पर भविष्य को देखने का प्रयास करें। जब आप अनुसरण ना करने पर विचार करते हैं तो क्या आप जो देखते हैं वो आपको पसंद आता है? क्या भविष्य की कीमत पर वर्तमान स्वयं को लाभ पहुंचाना उचित है? शायद नहीं। नियम छः, ये सिर्फ दस मिनट है, है ना? इसलिए यदि आप छोड़ना चाहते हैं तो ये सिर्फ दस मिनट है, और यदि आपको प्रतीक्षा करने की आवश्यकता है तो ये केवल दस मिनट है। चैप्टर फोर, अनुवर्ती मानसिकता।